मुख्यमंत्री नीतीश कुमार बिहार वासियों को एक बड़ा तोहफा देने जा रहे हैं और यह तोहफा है पटना के हड़ताली मोड़ पर बनने वाले जो अंडरपास जो है जो ब्रिज है वो बनकर अब तैयार है। और तस्वीर आपको दिखा रहे हैं, देखिए इस ब्रिज की खूबसूरती देखिए, जो Flyover अंडरपास है उसकी खूबसूरती देखिए बनकर तैयार है। और लगभग जो उम्मीद है कि इस महीने जो है इसको आम लोगों के लिए लोकार्पित कर दिया जाएगा। दो लेन बनाए गए हैं, एक जो है जो ओवरब्रिज है वो है, दूसरा जो है अंडरपास है। अंडरपास के माध्यम से भी जो लोग हैं वो हड़ताली मोड़ से जो R-Block से सीधे हड़ताली मोड़ जिनको जाना है वो आराम से जा सकते हैं। तो ये लोहिया पथ, लोहिया चक्र पथ जो है उसका दूसरा फेज है और उसी के तहत जो है ये अंडरपास जो है ओवरब्रिज का निर्माण कराया जा रहा है। तो कोशिश है मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की, ये लगातार कोशिश रही है कि लोगों को जाम की समस्या से निजात दिलाई जाए और इसी को लेकर प्रथम फेज में जो ललित भवन के पास जो ओवरब्रिज और अंडरपास है वो बनकर तैयार हुआ था और दूसरे चरण में जो हड़ताली मोड़ के पास जो जो ओवरब्रिज और अंडरपास है उसको भी बनाया जा रहा है। तो लगभग काम पूरा हो गया है, रंगाई पोताई का काम जो है वो जारी है और जो उम्मीद है कि इस महीने के अंत तक जो है इस अंडरपास का लोकार्पण भी मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के हाथों किया जाएगा। तो मुख्यमंत्री नीतीश कुमार का ये ड्रीम प्रोजेक्ट भी है और मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की ये कोशिश रही है कि जो भी लोग पटना में आए उनको जाम की समस्या से निजात मिले और ख़ासतौर पर R-Block से हड़ताली मोड़ और बेली रोड जिन व्यक्ति को जाना है या बोरिंग रोड जाना है उनको इसी अंडरपास के माध्यम से वो सुगमता से जा सकते हैं। तो जाम की समस्या के से निजात मिलने के साथ साथ समय का भी जो है वो बचत होगा और इसी को लेकर जो है करोड़ों रुपए की लागत से ओवरब्रिज और, और अंडरपास का निर्माण जो है वो बिहार की सरकार के द्वारा कराया जा रहा है। और जो सूचनाएं मिल रही है कि इस महीने के अंतिम जो है अंतिम सप्ताह में जो है इसका लोकार्पण भी जो है वो आम लोगों के लिए किया जाएगा। तो ये R-Block का इलाका है, R-Block से सीधे जो है जिनको बेली रोड जाना है या जिनको बोरिंग रोड जाना है या जिनको जो है हाई कोर्ट जाना है वो सुगमता के साथ इस रास्ते का उपयोग करेंगे और काफ़ी अत्याधुनिक तरीके से इसका निर्माण भी कराया जा रहा है। एक तरफ जो है ओवरब्रिज है, ओवरब्रिज के माध्यम से सीधे कोई व्यक्ति जा सकता है, दूसरा अंडरपास है। तो लोहिया जो चक्र पथ, पथ है उसका ये दूसरा फेज है और दूसरे फेज का काम भी लगभग पूरा हो चुका है। रंगाई पोताई का काम जो है वो जारी है और जो चर्चाएं हैं, जो सूत्र बता रहे हैं कि इस महीने के अंतिम सप्ताह में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार इसको आम लोगों के लिए लोकार्पित भी कर देंगे। कैमरामैन श्याम के साथ उनीश कुमार, KASHISH NEWS, Patna.